हेलो साथियों, A to Z classes में आपका स्वागत है और आज हम लोग केवीएस के एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे जिसका नाम है एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में नेता। एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में नेता, नेता को हम कह सकते हैं एक एज ए लीडर, ठीक, एज ए लीडर। लीडर में शिक्षक को भी हम ले लेते हैं और छात्र को भी ले लेते हैं। देखिए किसकी क्या भूमिकाएं होंगी, किस तरह का वह नेतृत्व करता है, क्या कार्य करता है, वो वो चिंतन के रूप में जो भी जिसको जो भी टास्क दिया जाएगा वो नेता मान लिया गया है। नेता में दोनों लोग आ जाएंगे, छात्र भी आता है यहाँ पे और शिक्षक भी आते हैं, तो दोनों लोगों का अपना अपना महत्व है, तो इसके अनुसार कार्य किए जाते हैं। तो जिसमें कहते हैं अगर शिक्षक का कोई कार्य हो इसके अंतर्गत, तो शिक्षक क्या करता है, वो चिंतन करता है कि क्या हमारे अंदर कमियां हैं, क्या शिक्षण विधियां हैं, हम उसको कैसे ठीक करें। अगर जो चीज़ें मैं बच्चों को सिखा रहा हूं, बच्चे वो सीख पा रहे हैं कि नहीं सीख पा रहे हैं, वो चीज़ें हमको बताएं, ठीक। वो चीज़ें हम अपने आप में चिंतन करते हैं कि मैं आज पढ़ के गया था, इतने प्रभावशाली ढंग से बहुत अच्छे से बच्चों को समझ में आया, ये उसका चिंतनशील है। यानी हमारी जो शिक्षण पद्धतियाँ, हमारे शिक्षण कौशलों कौशल हैं, हम उसका एक बार निरीक्षण करते हैं कि क्या वो पूरी तरह चाक चौबंद है कि नहीं, जिसको मैं आज क्लास में प्रयोग करने जा रहा हूँ, और देखता हूँ कि सब कुछ मेरे अनुसार जो भी मैंने सीखा समझा आज तक था, उसको मैं अपने अनुभवों के द्वारा शिक्षण कौशलों के माध्यम से अभिव्यक्त कर रहा हूँ क्लास में। इससे क्या होगा, वो पूरा का पूरा एक, कहते हैं ना, एक कार्य अच्छा करेगा, एक ढंग से अच्छा कार्य करेगा। तो वही कह, कहते हैं एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में, एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में नेता किस तरह के होने चाहिए, यानी लीडर हमारा जो होना चाहिए एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में, उसकी क्या विशेषता होनी चाहिए, जो विशेषताएं होनी चाहिए उसके अनुसार कुछ विशेषताओं को हम जानते हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हम उस विशेषताओं को जानेंगे। विशेष विशेषताओं, पहला विशेषता क्या है भाई, आप बताइए। प्रजा प्रजा प्रजातांत्रिक के गुण। आज कोई भी लीडरशिप करेगा, कोई भी किसी को भी लीडरशिप करने के लिए दिया जाए क्लास में, कक्षा के अंतर्गत किसी को भी, तो सबसे पहले उसमें समानता की भावना होनी चाहिए। सबको एक नज़रों से देखे, सबके साथ समान व्यवहार करे, सबके साथ न्याय का काम करे। ऐसा नहीं है कि किसी को अधिकार व्यवस्था के साथ काम करे, ये मेरे लिए बड़ा अच्छा है, ये मेरे लिए बहुत बुरा है, इसका कार्य अच्छा नहीं, इसका कार्य बहुत अच्छा है। इस तरह की भावना वो लेके क्लास में न जाए। इस तरह की भावना अगर किसी के मन में रहती है तो वो एक अच्छा लीडरशिप नहीं कर सकता, उसके बारे में अच्छा चिंतन नहीं हो सकता। पहले से वो दिमाग में पर बना के रखता है कि हाँ इसके साथ ऐसा करना, इसके साथ ऐसा करना। लाख वो अच्छा कर ले लेकिन वो उसको अच्छा नहीं मान सकता जब तक उसके अंदर प्रजातंत्र प्रजातांत्रिक गुण ना हो। अगर प्रजातांत्रिक गुण होते हैं हमारे तो हम लीडरशिप को पार्टी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यानी हम हर एक को जान सकते हैं, समझ सकते हैं और कार्यों को कर सकते हैं जिसके अंदर प्रजातांत्रिक के गुण हों। हम सबके साथ समान व्यवहार करेंगे, किसी को भी भेदभाव नहीं करेंगे। ठीक, बातचीत करने वाला। दूसरा है बातचीत करने वाला। बातचीत करने वाला से मतलब यहाँ पे ये है कि बातचीत करने वाले से मतलब ये है कि हम एक बात रखने, बातचीत शुरू करने वाला, बात कैसे शुरू किया जाए, कहाँ से शुरू किया जाए, क्या टास्क रखा जाए, वो भूमिका होनी चाहिए कि मान लीजिए सारे लोग हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें क्या ना करें, कैसे करें क्या करें, ये बिल्कुल हमको समझ में नहीं आ रहा है। तो उसके लिए जो लीडरशिप का नेतृत्व कर रहा है, जिसके अंदर पहले से वो चिंतन कर ले कि हाँ सबसे पहले अगर किसी सारे क्लास में सन्नाटा है, कोई बोलने के लिए राजी नहीं हो रहा है, क्या टास्क हो रहा है, क्या कार्य हो रहे हैं, तो हम बातचीत को शुरू करवाएंगे। हम अपना एक टास्क रख देंगे, उस पर लोग अपनी अपनी बात कहेंगे, अपनी अपनी बात समझाएंगे, अपनी अपनी बात को अच्छे से कहेंगे। तो वो वो चीज़ होनी चाहिए एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में नेता को, यानी एक लीडर को क्या करना चाहिए, बातचीत करने वाला भी होना चाहिए। बातचीत क्या, एक पोलाइटली वे में सकारात्मक रूप में बातचीत करने वाला, न कि निगेटिव माइंडेड होना चाहिए, पॉजिटिव माइंडेड होना चाहिए, न कि निगेटिव निगेटिव माइंडेड होना चाहिए। अगर सकारात्मक बात करते हैं तो वो आपका जो भी कार्य है वो बहुत अच्छे ढंग से होगा। स्वचिंतन करने वाला तीसरा है, स्वचिंतन करने वाला। स्वचिंतन करने वाला मतलब वो चिंतन करे किसी भी चीज़ को गम, कहते हैं ना, अपने दुश्मन को कभी भी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, हमेशा अपने दुश्मन के के प्रति सतर्क रहना चाहिए, हमेशा अपने कार्यों के प्रति वफादार रहना चाहिए। तो यहाँ पे यही, उसके लिए अगर हमको सतर्क नहीं रहेंगे किसी कार्य को लेके तो गड़बड़ हो जाएगा। यानी हमें जो भी हमको कार्य करना है उसके लिए हमेशा स्वचिंतन करना चाहिए कि इस कार्य, ये कार्य है, इसको कैसे किया जाए, अगर ये कार्य ऐसे हो तो ऐसे भी हो सकता है, लेकिन हम इसको, इस कार्य को अगर ऐसे कर दें तो ये कितने अच्छे ढंग से, कितने बेहतर ढंग से मैं इस कार्य को कर सकता हूँ। अपने माइंड में परिकल्पना वो बनाता रहे और अपने अपने अंदर ही वो सवाल जवाब करता रहे, उसके हिसाब से क्या बेहतर उत्तर निकल के आता है आपके दिमाग से। आप सोच सकते हो, कितना बढ़िया सोच सकते हो, कितना बढ़िया कार्य कर सकते हो, वो स्वचिंतन बताता है हमें। ठीक, अगला है समूह का संयोजन करने वाला।
समूह का संयोजन, समूह का संयोजन करने वाला। समूह का संयोजन मतलब किसी भी, कहा जाता है ना, कोई ग्रुप हो, उसको एक परिवार है, परिवार के जो मुखिया होते हैं वो क्या काम करते हैं, अपने परिवार को चाहते हैं कि वो बिखरे न, हमारा परिवार हमेशा एक साथ एकजुट होके रहे, चाहे वो कोई भी हो हमारे साथ रहे, वो कभी भी अपने परिवार को बिखरने नहीं देना चाहता है। ठीक उसी प्रकार एज ए टीचिंग में जो भी लीडर करेगा, लीडिंग करेगा, लीड करेगा आगे आके, वो अपने समूह में संयोजन करने वाला है, यानी अपने समूह का सही ढंग से नेतृत्व करने वाला, अपने समूह को बहुत अच्छे ढंग से कार्य करने वाला बनाए, जिससे आपके समूह में आपसे कोई भी किसी भी प्रकार की बात को लेके मनमुटाव ना हो। यानी हर किसी को कहने का अधिकार अपने समूह में दीजिए, हर कोई अपनी बात कहे, अपनी बात रखे, अपनी बात को कहे, जिससे आप बहुत अच्छे ढंग से सुने और उसका जवाब दे सकें। ठीक, और अपने समूह को एक कहते हैं ना गट्ठर की तरह बांध के रखे, सारे लोगों की बात सुन के उसका जो भी समस्या है उसका निस्तारण करके अपने समूह को एक संयोजन करके रखें। ठीक, एक अगला है गाइड के रूप में, गाइड के रूप में, भाई गाइड के रूप में क्या, भाई कोई समूह है, कोई समूह है, आप वो समूह नहीं जानता है कि हमको क्या करना है, कैसे करना है, क्या चीज़ें। जैसे आप कहीं घूमने जाते हो, भूल भुलैया घूमने जाते हो, तो वहाँ देखते हो कि कैसे जाए, कैसे जाए, कहाँ जाए, मुझे नहीं पता चलेगा, मैं कैसे कैसे इस पूरे भूल भुलैया को घूमूँ। तो वहाँ आपको गाइड मिल जाएंगे। गाइड का क्या काम, क्या काम होता है, as a coach, as a coach के रूप में वो क्या करेगा, वो अच्छी तरीके से जानता रहता है कि भूल भुलैया में कैसे जाएं, कैसे उसको दिखाएं, कहाँ क्या होता था। वो हर एक रास्तों से परिचित होता है और हर एक रास्तों पे आपको ले जाते रहता है, उसके बारे में बताता भी रहता है, यहाँ ये चीज़ें थीं, यहाँ ये लोग रहते थे, यहाँ पर मतलब उस स्थान के बारे में उसको पूरी तरह जानकारी हो। ठीक उसी प्रकार गाइड के रूप में जो भी नेतृत्व करता हो उसको उस स्थान के बारे में, उस जगह के बारे में, उस क्षेत्र के बारे में, उस लोगों के बारे में उसको विस्तृत जानकारी होती है। ठीक लीडर को भी ये गुण होने चाहिए, एक लीडर के रूप में भी ये गुण होने चाहिए। अगला है तार्किक क्षमतावान। तार्किक क्षमतावान का मतलब क्या हुआ, कोई भी व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति है, उसके अंदर किस प्रकार के गुण होने चाहिए, तार्किक क्षमता, यानी वो किसी भी बातों को लेके तर्क कर सके, अपने तर्कों के माध्यम से अपनी बात को रख सके, वो एक सकारात्मक रूप में बात कर सके। कोई भी बात है एक बड़े सहज ढंग से, बहुत आसान ढंग से, अपने व्यवस्थित कार्यों के माध्यम से उस कार्य को कर सके, ये भी गुण उसके अंदर होने चाहिए। यानी ये भी तार्किक करने की क्षमता एक लीडर के अंदर होनी चाहिए। तर्कों के माध्यम से किसी के प्रश्न है, उनकी जिज्ञासा है, उनको अपने तर्कों के माध्यम से उसकी जिज्ञासा को वो शांत कर सके। बहुत सारे कार्य होते हैं, बहुत सारे कारण होते हैं जिसको वो लोग कर नहीं पाते हैं, लेकिन जिसके अंदर बहुत अच्छी तार्किक क्षमता होती है वो बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर बहुत आसानी ढंग से या लोगों को संतुष्ट कर ले जाते हैं। ठीक, ये चीज़ें उसके अंदर तार्किक क्षमता। और लास्ट है वो व्यवहारिक हो, वो क्या हो, व्यवहारिक, व्यवहारिक ज्ञान हो। आप किसी को ऐसे को ना लीडर चुन लीजिए जिसके अंदर व्यवहारिक ज्ञान ना हो। व्यवहारिक ज्ञान का मतलब एज ए क्लास का मॉनिटर आप किसी को बना रहे हैं, क्लास का अगर मॉनिटर बना रहे हैं तो चुन के बनाइए कि जिसके अंदर व्यवहारिक ज्ञान हो, बुद्धिमान हो, क्षमतावान हो, नेतृत्व करने की क्षमता उसके अंदर पाई जा रही हो, थोड़ा सा अपने तर्कों का प्रयोग करे, अपनी बुद्धि का प्रयोग करे, अपने अपनी कहते हैं ना हर प्रकार के गुणों से एक, ये नहीं कि सारे के सारे गुण इसके अंदर, हाँ लेकिन कुछ पॉसिबिलिटी 10% हो, 50% हो, 70%, अलग अलग गुणों की मात्रा अलग अलग ढंग से उसके अंदर व्याप्त हो। ऐसा नहीं कि सारे के सारे गुण हंड्रेड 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 परसेंट हो, यानी तार्किक क्षमता भी 100% हो, प्रजातंत्र की गणना भी उसकी सौ, स्वचिंतन करने की भी क्षमता उसके 100% हो, ऐसा नहीं। यानी सारे के सारे गुण हों कुछ ना कुछ परसेंटेज के साथ हो, किसी 5% के साथ, 10% के साथ, 20% के, यानी वो अपने अनुभव के साथ सारे लोगों के साथ संयोजन, यानी सारे लोगों के साथ बातचीत, उसकी ट्यूनिंग इतनी अच्छी रहेगी, अपने व्यवहार से कहते हैं ना बड़ा अच्छा इसका व्यवहार है, बहुत व्यवहार कुशल है, ये देखो किसी से भी बात कर लेता है, इससे कोई नहीं बुरा मानता, इसके साथ बैठोगे ना समय का पता ही नहीं चलेगा, इतना अच्छा व्यक्ति है ये। तो वो क्या है, आपको व्यवहारिक ज्ञान उसके अंदर इतना है कि हर किसी को मंत्रमुग्ध कर लेता है अपनी तरह। तो ये ये चीज़ें जो है, अगर किसी के एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में अगर किसी लीडर के अंदर ये सारे के सारे विशेषताएं पाई जा रही हैं तो समझ लीजिए उस क्लास का भला होने वाला है। अगर ये इसमें से कुछ चीज़ें, कुछ एक आके कुछ चीज़ें मिसिंग है, लेकिन मिसिंग का मतलब 10% 20% मिसिंग है तो भी काम चल जाएगा, लेकिन ये चीज़ें अगर उसके अंदर भरपूर मात्रा में हैं, ये सारी की सारी विशेषताएं, चाहे ये गुण उस नेतृत्व करने की क्षमता जिसके अंदर है, एक लीडर के अंदर, अगर एक नेता के अंदर ये सारे के सारे गुण दिखाई दे रहे हैं तो समझ लीजिए उस क्लास का, चाहे उस समाज का, चाहे उस वर्ग का बहुत अच्छा होने वाला है, उस समाज बहुत उन्नति करेगा, वो समाज बहुत अच्छा कार्य करेगा। I hope ये क्लास आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और बहुत ही शार्ट तरीके से, बहुत ही कम शब्दों में मैंने एक टॉपिक को बहुत अच्छे से समझा दिया, जिसमें एक चिंतनशील व्यवसायी के रूप में नेता के क्या-क्या गुण होने चाहिए, ये आपको ये सारे के सारी विशेषताओं के अंतर्गत ये दिखाई दिया। धन्यवाद।